आज के टॉपिक में हम प्लैंक एक्सर्साइस के बारे में बात करने वाले हैं जिसमें हम जानेंगे कि रोज प्लैंक करने से हमारे सरीर में क्या बदलाव आते हैं प्लैंक एक बोडी वेट एक्सर्साइस है ये ना सिर्फ एक बहतरीन वर्काउट है बलकि करने में भी आसान है इसे करने से मसल्स को मजबुती मिलती है सांथ ही इसके कई दुसरे फैदे है इस एकसरसाइस को आप कहीं भी कर सकते है इसमें पैरों के पंजो और कुनी पर सरीर का भार रखना होता है तो आई ये इसे करने का सही तरीका और इसके बेहतरिन फैदों के बारे में जानते है पेट के मसल्स को मजबुती प्रदान करे इससे पेट की मसल्स को मजबुती मिलती है ये अकेली एक्सरसाइस लगभग पूरे सरीर को मजबुत बनाती है और बॉडी को सेप में रखती है पेट की चर्वी कम करने के लिए यह बेहत कारगर है कोर मसल्स को बहतर बनाए कोर मसल्स को मजबुत बनाने में प्लैंक एक्सर्साइस, सिट अप्स और क्रंच एक्सर्साइस से भी अधिक कारगर है इसे करती हुए कोर एरिया की लगवक सभी जरूरी मसल्स पर पॉजिटिव असर पड़ता है बैलेंस बहतर और सरीर लचिला बनाए किसी भी एक्सर्साइस के लिए संतुलन का अच्छा होना जरूरी है प्लैंक एक्सर्साइस से न सिर्फ मसल्स और सरीर मजबूत बनता है बलकि सरीर का संतुलन भी अच्छा होता है आश्टियो पॉरसिस से बचाओ प्लैंक एक्सर्साइस के नियमित अभ्यास से आश्टियो पॉरसिस जल से रोगव से बचाओ होता है National Asteoporosis Foundation Asteoporosis से बचाओ के लिए Plank Exercise की सला देता है कमर दर्द से बचाओ रोजाना Plank Exercise के अभ्यास से पीट के निचले हिस्सी की मासपेशिय ज़्यादा सक्री होती है साथ ही यहाँ Exercise गर्दन और रीट की हड़ी को भी सपोर्ट देती है और इसे मजबूत बनाती है साथ ही Six Pack Apes भी बन जाते है Plank Exercise की कई प्रकार है हर Plank की अलग-अलग पोजिशन होती है सधारन फुल Plank Arm Exercise के लिए सबसे पहले Push-ups पोजिशन में आ जाए लेकिन ध्यान रहे कि सरीर बीच से न जुके अब जितनी देर हो सके इसी इस्थिती में रहने की कोशिस करे सांज भी रोके रखने की कोशिस करे पैरो को उपर रखकर Plank करना हो तो सबसे पहले Plank Position में आ जाए और पैरो को किसी Plate Form या पुर्सी आदी पर एक Fit की उचाई पर रख ले अब साधारन तरीके से Plank करे Medicine Ball Plank के लिए आपके Plank Position में आने के बाद पैरो को फ्लोर पर रखने के स्थान पर Medicine Ball पर रखना होता है आसान लगने वाले इस Plank Variation में काफी मेहनत लगती है एक पैर पर Plank करना इस Exercise का एक और चुनोती पूर्ण वेरियेशन होता है इसमें सधारन प्लैंक की तरह ही कोनिया जमीन पर ही होती है पर एक पैर हवा में होता है प्लैंक एक चर्साइस करते समये इन बातों का खास ज्यान दखे अगर आपके Core Muscles कमजोर है तो प्लैंक ना करे अगर आपकी रीट की हट्टी में तकलीफ है तब भी प्लैंक से बचे गरदन में दर्द हो रहा है तो भी प्लैंक ना करे अगर किसी तरह की हेल्थ प्राबलम है तो डॉक्टर की सला के बिना प्लैंक ना करे तो दोस्तों इस तरह की और फिटनेस से सम्मनित वीडियो देखने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करे अब मिलते हैं अगले वीडियो में धन्यवाद